बच्चों की हैपिनेस अट्मोस्ट इंपॉर्टन्स की है लोग आज की जमाने में अपनी अच्छाई चुपाते हैं दुनिया से एजुकीशन भी हम ऐसे देते हैं कि उनको बोज ना लगे जैसे ही पता चलता है कि कहीं पे सही काम हो रहा है, कनेक्ट बनता है वो हसते खेलते सीख जाए सालनी दीदी कॉर्पोरेट के चकाचाउंद के दुनिया में रहने वाली जब इसलम बस्ती में बच्चों के पास आती है तो मानो सभी बच्चों में अपने जीवन के अच्छे भवी से नजराने लगता है मैं शुरू से कॉर्पोरेट्स में गवर्मन जॉब्स में रही हूं तो मेरा कोई ऐसा एक्स्पोजर नहीं रहा है लेकिन करोना के टाइम पे जब हम अपने सोसाइटी से निकलते थे कुछ खरीदने के लिए तो बहुत सारे बच्चे घेल लेते थे सालमी दीदी ऐसे समाज सेवी हैं जिसके रग रग में समाज सेवा बसा हुआ है दीदी का एक ही सपना है समाज के हर व्यक्ति को अपना अधिकार मिले चाहे वो किसी वी वर्ग से क्यों आते हो इनका एक ही लक्ष है समाज को सिक्षित बनाना आज यही मुहिम को लेकर गली गली जोगी बस्तियों जाजा कर सिक्षा पहुँचाने का काम कर रही है सालमी दीदी इसे बच्चे क्यों घूम रहे हैं कौन बच्चे हैं जो इस तरह की हालत में हैं और मुझे लगता है कि हर बच्चे का राइट है एजुकेशन के लिए तो कुछ बेसिक राइट हर बच्चे के होते हैं तो इनको क्यों नहीं मिल पा रहा है सिवानी वेलफेर फॉंडेशन महिलाओं के आत्म सम्मान बच्चों के अधिकार इज़त एवं समाजिक अस्तिती की सुधार के लिए जिस प्रकार उत्साहित रहती है देखकर अच्छे अच्छे के वसीने चुट जाते हैं अधिकार बिवाज आज आपको को अधिकारों को जाई आए आपने एक प्रोग्राम और्गनाइज किया है जिसमें आपके पास बहुत सारे बच्चे आए हैं और देख रहे हमारे साइड में कुछ महिलाएं भी आए हैं बड़े बच्चे भी आए हैं गर्ल्स आई है तो उन बच्चे को उन जो पारेंट्स है स्लम एडिया के हैं या जो भी महिलाएं आए हैं या हर किसी के लिए उन राइट्स का क्या मतलब आप अपने एंजीयों के जरीए समझाना चाहरे हैं आप हमारे दर्सक को बदाएए हैं अबच्चों की एजूकेशन पेलिए अंडर पुद्लेश्च बच्चों के एजुकेशन के लिए हैं तो हमे इनके अधिकारों के आती समझ उनके अंदर डेवलप करना हमारा करता वे हैं तो हमें बच्चों के अधिकारों के लिए एक एंजीयों के अस्थापना की जिसका नाम सिवानी वेलफेर फॉंडेशन है ये वेलफेर सोसाइटी जो समाज के बच्चों और महिलाओं के उत्थान के लिए द्रिट संकल्प है ऐसा कुछ माइन में नहीं था कि कोई इंस्टिटूशनलाइज करेंगे एंजीयों बनाएंगे या कुछ ऐसा करेंगे लेकिन थोड़े दिन के बाद मैं रेलाइस हुआ कि ये बच्चों को खाने वक्कों भी ठीक से नहीं मिलता है समाजी कारी को अपना धर्व मान कर तीन वर्सों से लगातार इनहीं बच्चों मैलाओं के साथ अपना दिन और रात एक की हुई है सालिनी दिदी यानि सिवानी वेलफेर फॉंडेशन का एक ही उद्देश है हर बच्चे के चहरे पे मुस्कान हो बच्चों की हैपिनेस अटमोस्ट इंपॉर्टन्स की है तो एजुकीशन भी हम ऐसे देते हैं कि उनको बोज ना लगे वो हसते खेलते सीख जाए सिवानी वेलफेर फॉंडेशन की सुरुवात सिर्फ छे बच्चों से हुआ था जैसे जैसे समय बीता गया बच्चों की संख्यां बढ़ती जा रही है आज लगभग 600 बच्चों के सिक्षा भोजन वस्त्र सिवानी वेलफेर फॉंडेशन की जिम्मेदारी बन गई है आने वाले समय में सिवानी वेलफेर फॉंडेशन का एक ही उद्देश है एक अच्छा सा स्कूल हो आज मैंने आया तो देखा कि बच्चे के खाने का उसमें भी अच्छा खाना आप दे रहे हैं अपने सामने खरे होके बच्चे को खिला रहे हैं और अपने सामने में खरे होके खाना बनबा भी रहे हैं इसमें छोला था वतूरा था कुछ फूरूट्स भी था तो आप हैजनिक का भी धियान रख रहे हैं और अपने सामने खरे होके बनबा रहे हैं तो ये डोनेशन कहीं से आता है या आप अपने पॉकेट से भी लगा रहे हैं बुझे जो महसूस हुआ कि लोग आज के जमाने में अपनी अच्छाई चुपाते हैं दुनिया से और जैसे पता चलता है कि कहीं पे सही काम हो रहा है और कनेक्ट बनता है तो वो अपने आप आके डोनेशन देते हैं तो हमें डोनेशन मिल जाती हैं और स्पेसिफिक खाने के लिए भी डोनेशन मिल जाती है सिवानी वेलफेर फॉंडेशन यही तक नहीं रुकती है जब भी किसी भी नेशनल पर्व यानि वेमन इंपावर्मेंट महिला का अधिकार या समाज का अधिकार यहां तक की मानव अधिकार अगर कोई स्कूल में आपको बैट टेच कर रहा है तो स्कूल पे तुरंट की तुरंटी बता देना है ना घर में जाके तो बता नहीं है मम्मी पापा को और कोई भी बड़ा नहीं दिख रहा है तो नंबर क्या है 1098 1098 अब यह हम बीते 10 दिसंबर को राष्ट मानव अधिकार के दिन सिवानी वेलफेर फॉन्डेशन एक कारिक्रम के जरिये सभी बच्चे महिलाओं और लड़कियां को अच्छा बुरा और अपना अधिकार क्या होता है जब हम वकीलों से बात किये तो उन्होंने अपना-पना सुझाव इस तरह दिया कर ऐए है तो साथ साल से बच्चा साथ साथ फिर बारा साल से नीचे की ऐसका बच्चा और 18 साल से नीचे की है इसका इस से बच्चे ऐसे होता हैं तो उस केस में क्या किया जाए तो इसके लिए IPC जो कि बहुत पुराना है अंग्रेजों के टाइम से है और इंडिया भी इसके अंदर बहुत सारे आमेड़ेंवन कर चुकी है उसमें पहले से दिया हुआ है कि 7-12 साल के बच्चे अगर अफैन्स करत कि साथ साल से बारा साल का बच्चा अगर ऐसे कोई गलती करता है, जो गलत की डेफिनेशन में आता है, अपराद की डेफिनेशन में आता है, तो इने शुरू में ही समालके ठीक किया जाए। मानव अधिकार का जहां पर हनन होता है, याने मूलबूत अधिकारों का जहां हनन होता है, वहां से मानव अधिकार शुरू हो जाते हैं, मानव अधिकारों के परती आपको जैसे मूलबूत अधिकारों में सिक्षा का अधिकार, सवतंतरता का अधिकार और धार्मिक सवतंतरत समानता का अधिकार संपत्तिक अधिकार यह सब अधिकार आते हैं तो अगर उनका अहनन किसी भी रूप में हो तो वहां से मानव अधिकारों का जन्म होता है समानता का अधिकार, समानता का अधिकार का मतलब यह होता है, जो समाज में जितने भी बच्चे, बड़े, जो भी रहते हैं, सब को बराबर लेने का, बराबर हर चीज़ पढ़ाई का, साथ खाने का, साथ लेने का, हर चीज़ का बराबर का हाथ है, चाहे वो किसी भी धहम से इसलिए समानता का अधिकार सभी बच्चों को और सभी को जानने का बहुत जरूरी है सभी वकीलों में एक वकील ये थी कि बच्चे के गुड टच और बैट टच के बारे में भी बताई यहां पर हम आये हैं, शिवानी मैम ने बहुत अच्छा काम किया है, यहां पर आकर हमें बुला कर और यह बच्चों को काफी ज्यादा जागरूप कर रहे हैं, एक हमारा एक्ट आया है, पोस्को एक्ट, उसमें 7 साल से 14 साल तक के बच्चों के लिए है, इसमें पनिश्मेंट है, तो उसके लिए सबको जागरूप करने के लिए, और जहां आप कूछ रहते हैं कि आप बैट टच और गुद टच के बारे में, तो मैंने आपको पहले बताया है, कि स्विमिंग सूट में जो कवर पार्ट्स होते हैं बॉड़ी के, वो हमाई प्राइवेट पार्ट होते तो वो चीज़ बच्चों को पार्ट्स को बताना चाहिए और पार्ट्स को पिर अध्यान में रख्या कि वो क्या बता रहा है, तो उसके लिए एक्षन होथाना चाहिए, और 1098 पो कॉल करना चाहिए तो कि बड़े बड़े समाज, बड़े बड़े सोसाइटी में सभी अपने बच्चे या स्कूलों में सिक्षा तो दिया जाता है कि गुड टच और बैड टच क्या होता है, अच्छा और बुरा क्या होता है इस जुगी जोपरी में रहने वाले बच्चे, महिलाएं, लर्कियां इनको इन चीजों से बंचित रखा जाता है सिवानी वेलफर फॉंडेशन ने अपना मुहिम चलाया कि सभी बच्चे जो जुकी जोपरीयों में रहने वाले हैं उन सभी बच्चे को मानब का अधिकार, बच्चे का अधिकार, महिलाओं का अधिकार उसके बारे में जानकारी देना जो जो ने और दम से को करता है तो बैग तेसे लो नेके जाए